Hey guys welcome back to Amplifier Connection. तो गाइस कैसे हो? और आज है मेरे पास एक थ्री वे स्पीकर है और काफ़ी सारे जो स्पीकर हैं आप लोगों ने देखे होंगे, टू वे देखे होंगे, थ्री वे देखे होंगे, फुल रेंज हो गया अपना, सबवूफर हो गया, वूफर हो गया, तो काफ़ी सारे स्पीकर होते हैं। उनमें से एक होता है थ्री वे और टू वे स्पीकर जो होते हैं वो बिल्कुल एक तरीके से अलग ही टाइप के स्पीकर होते हैं, ठीक है। और ये जो स्पीकर हैं गाइज ये ज़्यादातर आप लोगों ने गाड़ियों में लगे देखे होंगे, जो खिड़कियां होती हैं उनके अंदर लगे देखे होंगे, या फिर एक जैसे सिक्स बाई नाइन के जो स्पीकर होते हैं, जैसे अंडा टाइप के जो स्पीकर होते हैं वो आप लोगों ने देखे होंगे। और आप लोगों ने अगर गाड़ी के अंदर जो म्यूज़िक सिस्टम होता है, भले ही उसके अंदर सबवूफर ना लगा हो, तो भी इनकी जो साउंड की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी होती है, इनमें अच्छा खासा बेस भी होता है। तो ये जो स्पीकर होते हैं गाइज ये इतनी अच्छी जो साउंड क्वालिटी कैसे प्रोवाइड करवा पाते हैं, तो ये जो बातें हैं इसी वीडियो में हम कवर करेंगे। तो भाई वीडियो को कंप्लीट देख लेना और जो नए बंदे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बहुत करीब हैं एक लाख सब्सक्राइबर के, तो मेरे हिसाब से हो ही जाएंगे। ये वीडियो जब तक अपलोड करूँगा मेरे हिसाब से एक लाख हो ही जाएंगे, ठीक है। तो अगर ना भी हो तो कंप्लीट करवा देना आप लोग, मेरे को पता है करवाई दोगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखो जो नॉर्मल स्पीकर होते हैं, पहले तो चलो हम पहले ये जान लेते हैं कि क्या ये जो स्पीकर्स हैं इनको हम जो होम म्यूज़िक सिस्टम होता है, यानी कि घर के लिए जो म्यूज़िक सिस्टम होता है, उनके अंदर क्या हम इनका यूज़ कर सकते हैं और क्या ये आपकी रिक्वायरमेंट को पूरा कर पाएंगे, जो आपको चाहिए, क्या ये वो साउंड क्वालिटी दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। पहले हम करेंगे ये बात, ठीक है। उसके बाद फिर इनकी साउंड क्वालिटी के बारे में बात करेंगे कि इनकी इतनी अच्छी जो साउंड क्वालिटी है वो क्यों होती है। तो देखो सबसे पहले नीड की ज़रूरत करते हैं कि क्या ये आपकी ज़रूरतों को पूरा कर पाएंगे। तो देखो भाई ऐसा है, कुछ बंदों को क्या होता है कि भारी भड़कम सामान से मतलब होता है, यानी कि एक मतलब अलग ही लेवल की साउंड, मतलब जो सब कुछ हिला दे, पड़ोसियों को तंग करने से मतलब होता है, ठीक है। या फिर भाई किसी की सेटिंग चल रही होती है आस पड़ोस में, ठीक है, उसको सॉन्ग सुनाने होते हैं। तो तो ऐसे जो लोग होते हैं उनमें से कुछ ऐसे भी बंदे होते हैं भाई जिनको low budget में ऐसा सिस्टम चाहिए होता है। कुछ ऐसे बंदे भी होते हैं कि भाई जिनको पैसे से कोई मतलब नहीं होता, उनको साउंड की क्वालिटी से मतलब होता है, साउंड की क्वांटिटी से मतलब होता है, यानी कि दमदार भी साउंड चाहिए और क्वालिटी भी उनको चाहिए, और पैसे से उनको कोई मतलब होता ही नहीं, कितने भी लग जाओ, ठीक है। और कुछ बंदे ऐसे होते हैं भाई जिनको मतलब सुनना होता है, यानी कि बस ये है कि हाँ भाई आसपास में कुछ चल रहा है, कुछ भी चले, मतलब शोर शराबा उनको चाहिए होता है, ठीक है, क्वालिटी से उनको मतलब नहीं होता है और उनका बजट काफ़ी कम होता है, ठीक है। तो अलग-अलग तरीके के अलग-अलग लोग होते हैं। तो अभी यहाँ पे जिनको low budget में अच्छी साउंड क्वालिटी चाहिए, वो इनको यूज़ कर सकते हैं होम ऑडियो के अंदर, ठीक है। यानी कि बजट भी ठीक ठाक लगे और जो sound क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी मिले, तो वो लोग इनको यूज़ कर सकते हैं। हालांकि ये जो स्पीकर है अभी ये फोर इंच का है, ठीक है। तो इसके अंदर जैसे मैंने आप लोगों को बताया, आपने देखा होगा सोनी के या ओमेगा के या फिर Pioneer के जो सिक्स बाई नाइन के जो स्पीकर आते हैं थ्री वे में, वो काफ़ी सॉलिड साउंड निकाल के देते हैं भाई साहब, ठीक है। मैंने गाड़ी, अपनी जो गाड़ी है उसके अंदर लगा रखे हैं सिक्स बाई नाइन के, जो कि ओमेगा के हैं शायद, ओमेगा के करके हैं शायद वो। और आप लोगों को मैंने पहले दिखाया भी होगा शायद एक बार, जो कि सोनी का अपना एक स्टीरियो था उस पर चला के मैंने आप लोगों को दिखाए थे वो। तो उनकी जो बेस है वो काफ़ी अच्छी है और जो साउंड की क्लैरिटी है वो भी काफ़ी अच्छी निकल के आती है, ठीक है। तो ये तो हो गया बजट की बात और किस तरीके से आप इनको यूज़ कर सकते हो घर के अंदर, वो हो गया। और ये जो स्पीकर हैं ये इसमें क्या होता है पता है क्या है, जैसे हम किसी भी चीज़ के लिए मान लो कोई भी अलग-अलग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं तो भारी भरकम यूज़ करेंगे तो उसके लिए फिर Amplifier भी दमदार ही होता है, सब कुछ दमदार होता है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा बजट चला जाता है हमारा। और इस तरीके के जो स्पीकर होते हैं गाइज, इनके लिए ज़्यादा पावर के Amplifier की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर जैसे हाँ अपने पास नॉर्मल जो Amplifier होते हैं छोटे मोटे 20 वोट, 30 वोट, 50 वोट या फिर 100 वोट मैक्सिमम तक भी अगर हम इन पे यूज़ करेंगे तो हमें एक काफ़ी अच्छी sound क्वालिटी इनके अंदर से मिल जाती है। तो अभी बात कर लेते हैं कि इनकी जो साउंड है वो इतनी अच्छी क्यों होती है। तो देखो जो थ्री वे जो स्पीकर होते हैं इनके अंदर तीन ड्राइवर लगे होते हैं, इसलिए इनको थ्री वे बोला जाता है। थ्री ड्राइवर का मतलब ये हो गया कि आ, मिड के लिए अलग से स्पीकर है इसके अंदर, बेस के लिए अलग से है और ट्रेबल के लिए अलग से है। तो वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि कहाँ पे है। तो देखो यहाँ पे जो पहले वाली कोयल है, ये जो आपको सामने दिख रही है, ये है हमारी बेस के लिए, ठीक है। और इसके अंदर से ये जो पाइप दिख रहा है, ठीक है, और इसके ऊपर जो ये स्पीकर लगा हुआ है ये है अपना मिड। और इसके अंदर ही इन्होंने एक क्रॉसओवर बना रखा है जो कि पैसिव क्रॉसओवर है मिड के लिए, यानी कि इसके अंदर एक जो क्या बोलते हैं कैपेसिटर होता है वो इसके अंदर लगा हुआ है। एक कैपेसिटर लगा के पैसिव क्रॉसओवर बना के इसके अंदर मिड का स्पीकर लगाया हुआ है। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ये देख सकते हो इसके अंदर ये कैपेसिटर यहाँ भी लगा हुआ है, तो यहाँ भी एक ये पैसिव क्रॉसओवर का ही काम कर रहा है ये कैपेसिटर, ठीक है। और वैसे ही इसके अंदर एक जो Twitter है, Twitter के लिए भी अलग से इसके अंदर कैपेसिटर लगा रहता है। तो इसलिए जो जो ड्राइवर हैं वो अपनी अपनी फ्रिक्वेंसियों को कवर करते हैं, यानी कि हर एक ड्राइवर का एक जो सिंगल फ्रिक्वेंसी है, यानी कि मिड के लिए अलग से, ट्रेबल के लिए अलग से और बेस के लिए अलग से, ठीक है। जिस चीज़ में वो परफेक्ट हैं उनको वही काम करने के लिए यहाँ पे दिया जा रहा है। तो इसलिए इनकी जो साउंड की जो क्वालिटी है वो काफ़ी इम्प्रूव हो जाती है नॉर्मल स्पीकर्स के मुकाबले। जैसे हम क्या करते हैं कि कोई भी जैसे घर के अंदर यूज़ कर रहे हैं म्यूज़िक सिस्टम, तो अभी धीरे धीरे वैसे तो पता चल रहा है लोगों को कि क्या होता है, किस तरीके से क्या यूज़ करना है, बट कुछ लोगों को अभी भी पता नहीं है कि कौन से स्पीकर यूज़ करने हैं, अच्छे कौन से रहेंगे, Amplifier कौन सा यूज़ करना है। कम, बहुत कम लोगों को अभी भी नहीं पता इन चीज़ों के बारे में। और क्या करते हैं कि जैसे ये बोलते रहते हैं आठ इंच का स्पीकर यूज़ करना है, दस इंच का करना है, बारह इंच का करना है, बट उनको ये नहीं पता होता कि इनका जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है वो क्या है, ठीक है। तो इसलिए उनको जो साउंड है वो अच्छी नहीं मिल पाती। तो भाई घुमा फिरा के बात यही है कि आपका एक low budget है तो उसके अंदर फिर आप जो थ्री वे स्पीकर हैं इनका आप यूज कर सकते हो घर के अंदर, आपको एक अच्छी खासी sound quality मिल जाएगी। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।